प्रेडिक्शन गेमप्ले पर विच्छन गेमप्ले जहां पर दोनों टीवों के बीच में जो मुकाबला होने वाला है लगनाव सुपर जायंट्स वर्स्वाल चैलेंजर्ड बेंगलोर के बीच में एक टफ मुकाबला मैं कहूंगा यहाँ पर हमारे डी वाई पाटिल स्टेडियम से आज का यह मुकाबला हम लोग को देखने को मिलेगा, दोनों टीम का लाइन अप स्टेटस में बता देता हूँ, लकनो सुपर जाइन्स, तीसरे नंबर पर है छे मैचेस खल के चार जीत, दो हार, आट पॉइंट्स पर है और राइल चेलेंजेस बैंगलो ठीक उनके नीचे चार पोजिशन पर है, चार नंबर पोजिशन पर है छे मैचेस पर चार जीत, दो हार, आट पॉइंट्स पर और दोनों टीमों के कप्तान यहाँ पर उत्रेंगे टॉस के लिए हम लोग प्रेक्स ब्रेडिट कर लेंगे टॉस भी एक बार दोबारा से यहाँ पर फैव डुपलसी और हमारे लखनाव सूपर जाइंट्स के कप्तान के इल राहूल टॉस कर रहा है यहाँ पर रोयल चैलेड उस बेंगलो ने यहाँ पर हेट्स की मांग किया है और यहाँ पर टॉस जिट चुके है लखनाव सूपर जाइंट्स क्या लेंगे यहाँ पर कैप्टन के ल राहूल देखे लेंगे हम लोग यहाँ पर बैटिंग करने का फैसला सुनाया है यहाँ पर लखनाव सूपर जाइंट के लिए के इल राहूल देख लेंगे हम लोग कौन कौन उतरेंगे यहाँ पर की प्लेयर्स हम लोग दिखा देंगे आपको जो दोनों प्लेयर बैटिंग करेंगे आपको आपके fantasy team में ज़रूर रखना है यहाँ पर मरकस टॉइनिस और केल रहूल को और हजलवूड RCB का बुलर पहला बॉल और एक बहुत ही बहतरीन swing एक को यॉरकर swing देखने को मिला एक को हवा में गेंज जैसे पुरा कटके गया keeper के बास पहला बॉल जोश हाजलवूड दुवरा दूसरा बॉल केल रहूल को और यहाँ पर leading edge केल रहूल के back के उपर इसी किनारा लगते हुए यह पहला चौका निकल गया है लखनाव सूपर जाइंट्स के लिए केल रहूल ऑन फायर यहाँ पर बहुत ही बैतरीन क्या तीसरे बॉल पे खुछ कर पाएंगे और इस बार तीसरे बॉल सीधे Marques Toinis के पैर पे और यहाँ पर एक रन किसी तरीके से चूरा लेंगे Marques Toinis के पैर पे सीधा जाके लगा बॉल वहाँ पर लगा कि शायद इंजर हो जाएंगे लेकिन नहीं मारकस टॉइन इस रेडी है फिस अभी स्ट्राइकिंग एंड पर आ चुके है नॉन स्ट्राइकर से चौथा गेंड फेस करेंगे जॉश हैसलूट का और पहली केंड में बैतरीन शॉट लगाया यहां पर स्ट्रेट के तरफ और यहां पर सिर्फ एक रन बटोर पाएंगे दो रन लेने की मांग था लेकिन कंप्लीट नहीं कर पाएंगे थोरा अच्छा आउट फिल बहुत फास्ट है जिसके कादर दो रन नहीं ले पाए अच् सूपर ओवर के पहले इनिंग्स का केल रहूल उन स्ट्राइक और यह बहतरीन बॉलिंग जोस हाजलवूट ने यहां पर बहती इंपोर्टन्ट विकेट चटकाते हुए यहां पर सीधा बैक पे लगते हुए विकेट पे लगा प्लेडाउन हो गए और यहां पर थोरा ही र गया यहां पर बहतरीन कोशिश के लगा द्वारा छे रन एक विकेट के दुकसान पर आखरी बॉल इस सूपर ओवर के पहले इनिंग्स का क्या यहां पर कुछ होप कर पाएंगे और यहां पर अच्छा बॉलिंग सीधा लाइन और लेंथ और एक इंपोर्टन डॉट बॉल खतम करते हैं यहां पर ओवर सिर्फ और सिर्फ छे रन में खयें खतम होता है लकनौ सूपर जाइंट्स का रॉयल चैलेंजर्स बंगलूर को साथ रनों की अवस्चक था एक ओवर में और शायद लकनौ का मैन बोलर आएंगे यहां पर बॉलिंग करने के लिए देख लेंग और हम लोग रिप्लेज यहां पर जब तक देखते हैं मैं हमारे फैंटेसी टीम का मैं आपको बता सकता हूँ कि केल राहूल जरूर है और वहां पर एक बहुत ही इंपोर्टेट मार्कस टॉइनी भी रखना चाहिए आपको कुिंटन डिकॉक थोरा टलमल कर रहे हैं यहां पर अपने फॉर्म लेके लेकिन यहां पर रवी बिश्नोई अविश्खान को जरूर रखिएगा लखनो सूपर जाइंट्स का बॉलिंग अटैक पे बहुत ही अच्छा काम करेंगे और और आल राउंडर पे मैं जरूर कहूंगा कि जेशन होल्डर और कुरुनाल पाइंड इसका क्या कहना दोनों को रखना चाहिए फैंटसी टीम में बहुत ही अच्छे फॉर्म पर है और पहले ही बॉल में फैब्डू प्लेसी ने फ्लिक कर दिया यहां पर चौके के लिए बॉल निकल रहा है लेकिन वहां पर अच्छा फिल्डिंग तीन रन चुडा लिया है य दूसरा बॉल पाच रन चाहिए पाच गेंदों में और इस बार भी सेम फुल टॉस बॉल था लो फुल टॉस बॉल इस बार सीदे चौका लगा दिया है यहां पर फैब्डू प्लिक लखी ने और इसके लिए चार रन मतलब छे रन का खेल अल्रेडी समाप्त कर दिया है द पाच गेंदों में और लग रहा है कि यहां पर मैच जीच चुक है रसी वी और इहां पर एक बहुत ही मैटत पून डॉट बॉल इस बार कोई रन नहीं अच्छा बॉल इहां पर अच्छा कमबैक क्या यहां पर एक अनोखा देख सकते हम लोग एक मिरकल देख सकते हैं यहा यहां पर लगा दिया है उपर से कवर के और चौकार बफ्रोरेंगे दस रन बना दिये हैं साथ रनों का टार्गेट था और जीच चुक है यहां पर आज का मैच रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर जब करेंगे एक दम चौथे पोजीशन से एक दम उपर चले जाएंगे रॉय वीडियो पर लाइक कीजिए और कमेंट सेक्षन पर बताएए आपका सपोर्ट की बहुत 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 अवश्रकता है यहां पर रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर जीच चुके हैं आप सभी फैंटसी टीम में जरूर वो प्लेयर्स रखिएगा केल, राहूल, मार्कस स्टॉइनिस, बदोनी, जॉश हैसलवूट को रखिएगा, वैब्डु प्लेसी, विराट को अली, मोस्ट इंपोर्टन्ट पिक्स है, मैक्सवेल के साथ, और बॉलिंग भी अच्छा रहता है यहां पर, आर्शीवी का, जहां पर हम लोग देख सकते हैं, महम्मद सिराज ज आर्निवाल